जय हिंद दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, अगर आप एक बार GST का registration ले लेते हैं तो आपको बहुत सारी रिटर्न्स और उसका जो टैक्स है वो समय समय पर भरना पड़ता है। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो GST के ऑफिसर है आपके ऊपर एक्शन ले सकते हैं। और एक बात दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो GST का registration तो लेकर बैठ गए हैं लेकिन वो अपनी रिटर्न्स नहीं भर रहे हैं। अगर आप अपनी रिटर्न्स नहीं भर रहे हैं छः मंथ तक लगातार, तो GST ऑफिसर को ये पावर है कि आपका जो GST है वो कैंसिल कर सकता है, वो सस्पेंड कर सकता है, वो suomatoa अपनी अपनी ही मर्जी से कैंसिल कर सकता है, लेकिन उसके लिए आपको एक नोटिस दिया जाएगा। लेकिन एक केस के अंदर दोस्तों suomatoa cancellation का एक नोटिस आया है जिसमें कि वो GST ऑफिसर ने यहाँ पे लिखा है कि you have submitted nil return, nil turnover for last six month. अगर आपके registration ले रखा है और आप रिटर्न्स भी भर रहे हैं फिर भी आपका जो GST का जो सर्टिफिकेट है वो आपका कैंसिल कर सकते हैं। कारण कारण ये है कि आपने नील की रिटर्न भरी है, आपने नील टर्नओवर दिखाया है, मतलब जो आपकी सेल है या आपकी सर्विस है वो आपने जीरो दिखाई है। तो इसका मतलब आप GST नंबर लेकर के कोई भी काम नहीं कर रहे हो, तो आपको GST नंबर लेने की ज़रूरत नहीं है। हम आपका GST नंबर क्यों ना कैंसिल कर दें। तो यहाँ पर उनसे रिप्लाई मांगा है। ये देखिए सेवन वर्किंग डेज़ के अंदर, सात दिन के अंदर अंदर आपको इस नोटिस का जवाब देना है कि आपका GST नंबर कैंसिल क्यों ना कर दिया जाए। तो इस तरह से आपको अगर आपने GST नंबर ले रखा है तो प्रॉपर उसको फॉलो अप करें, टाइम टू टाइम रिटर्न्स भरें, जो भी टर्नओवर, जो भी ट्रांजैक्शंस आप कर रहे हैं अपने बैंकिंग के थ्रू उसको आप GST में ज़रूर दिखाएं ताकि इन फ्यूचर में आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। Thank you so much दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।